हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है इस वीडियो में और इस यूट्यूब वीडियो के माध्यम से निफ्टी का टारगेट एनालिसिस करेंगे एक नए रेशियो के बेसिस पे। और इस रेशियो को मैंने बहुत ही डीप स्टडी के बाद मैंने निकाला है। ज्योमेट्रिकली एस्ट्रो रेशियो है और ये रेशियो है 2.2। 2.2 रेशियो का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है। इसको जानने के लिए मैं आप लोगों को सबसे पहले, और ये एस्ट्रोलॉजिकली मैं प्रूफ कर सकता हूं कि ये रेशियो वैलिड है और मार्केट के चार्ट पे भी मैं इसको प्रूफ करने की कोशिश करूंगा। उसके लिए आपको 2008 के चार्ट पे लेके चलूंगा और ये रेशियो जो निकालना होता है, ये रेशियो देखिए, ये हमने रेशियो जो निकाला हुआ है, ये रेशियो हमने निकाला हुआ है 2.2 और ये हमने हाई लिया है। ये अगर पूरा हाई लेते हैं, 2008 का जो हाई है 6356 का है, लेकिन यहाँ पे 47 दिखा रहा है, हम 50 40 के आसपास का हाई ले लिए। और ये जो लो बना है अक्टूबर 2008 में लो बना है 2252। और अगर हम क्लोजिंग बेसिस पे लेते हैं, अगर मार्केट जो क्लोज हुआ था सबसे हायर क्लोजिंग हुआ है 6273, और इसके ऊपर थोड़ा सा क्लोजिंग ले लेते हैं तो 6273 के बेसिस पे 2.2 का रेशियो ये है। अब आप बोलेंगे कि इस हाई और इस लो का आपने क्यों लिया, तो इस हाई और लो के बेसिस पे हम लास्ट का लो के बेसिस पे हाई प्रोजेक्ट करते हैं, लेकिन एक टाइम एस्ट्रोलॉजिकल टाइम फ्रेम का हाई लो लिया है हमने, मीन्स इस पीरियड का लो और इस पीरियड का हाई। लो टूट जाने के बाद जैसे ही देखो आप, ये लो जो था ये 22 जनवरी 2008 का लो था, दोबारा ये लो एक महीने दो महीने बाद बना, लेकिन बाउंस आया। तो इस लो का बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट था। और जब ये लो टूटा तो फिर हम थोड़ा सा रिट्रेस करके फिर इस लो के ऊपर नहीं गए। तो ये लो एस्ट्रोलॉजिकली बेसिस पे ये लो बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट था। और इस लो का और इस हाई का, ये हाई और लो का अगर हम रिट्रेसमेंट निकालते हैं 2.2 फिबोनाची नंबर के बेसिस पे नहीं है, लेकिन एस्ट्रोज्योमेट्रिकल रेशियो है। अगर आप चाहें तो उसकी स्टडी आप ढूंढेंगे तो आपको मिल जाएगा। ये स्टडी आपको सेल्फ स्टडी से मिलेगा। तो मैं यहाँ पे सिंपल सी व्यू दे रहा हूँ कि यहाँ जो बॉटम बना था, अगर इस रेशियो को वैलिड करता है तो बाजार का जो अभी पीरियड है, जो अभी करंट पीरियड चल रहा है, तो अभी हम लो जो है इस मूव का जो लो है, जो अभी का एक current astrological period important period चल रहा है, इस करंट का जो लो है, ये लो अप्रोक्सीमेट 24th, हाँ अप्रोक्सीमेट नहीं एग्जैक्ट 24 सितंबर का आप लो लेंगे और हाई इस पीरियड का अगर आप लेते हैं तो ऊपर के तरफ जो तेजी आएगी, ऊपर की तरफ जो तेजी आएगी 13,700 का। लेकिन ये हाई जो है, ये हाई जो अभी जो बना है, इस हाई में इसका रिट्रेसमेंट जो है 38%, 11,250, और एक इम्पोर्टेंट रिट्रेसमेंट जो है 38% आप करते हैं। अगर ये हाई आप मान लेते हैं तो ये हाई है 11,564। जब तक 11,560 के ऊपर है तब तक अभी तेजी का ही साइकिल है। और अभी जो हाई है, ये हाई इस मूव का ये लो नहीं टूटना चाहिए। अभी एस्ट्रोलॉजिकल पीरियड वो चल रहा है और आने वाले 12 से 15 दिनों तक चलने वाला है। तो उस 15 दिन का हाई से हम एक रिट्रेसमेंट ड्रॉ करेंगे और उस रिट्रेसमेंट को डाउन साइड हमें टारगेट निकालना है, तो लगभग 800 के हाई लगता है अप्रोक्सीमेट, और लगेगा, जो मेरा व्यू है लगेगा जब तक 11,560 11,560 के ऊपर बाजार है तब तक बाजार ऊपर की तरफ ही रहेगा। और उसका एक्सटेंशन मूव अगर सपोज यही हाई बन जाता है इस पीरियड का, अगले 15 दिन का अभी टाइम पीरियड बाकी है, सपोज अगले 15 दिन का हाई यही लग जाता है, उसके बेसिस पे 2.2 का बॉटम जो बनेगा 9342 का बॉटम बनेगा। लेकिन लेकिन ये जो अगर 756 का हमने टारगेट पहले कैलकुलेट किया हुआ था एज फॉर एस्ट्रोलॉजी, जून और जुलाई के वीडियो में हमने एक वीडियो कंप्लीट बनाया था जहां पे 10,000 ब्रेकआउट किया था, तो वहीं से हमने बॉटम पकड़ा था और बोला था कि यहाँ से इस मूव में तो जितनी बार ऊपर नीचे हुआ उस मूव को हमने प्ले किया और सब जून 3 के बाद हम तेजी में आ गए थे। और जून 3 के बाद ही बाजार, आप सुन रहे होंगे तो जून 3 के बाद ही बाजार में स्पीड पकड़ा, एक छोटा सा करेक्शन हुआ और जिनको ब्रेकडाउन हो गया था उनके लिए ये बाजार यहाँ से ब्रेकआउट हो गया था। और इसी ब्रेकआउट से जैसे हाई कटा वैसे हम यहाँ से तेजी लगभग वहाँ से 1500 पॉइंट उधर आए हैं और इस मूव को हमने प्ले किया था। खैर वो अलग बात है, हम यहाँ बात कर रहे हैं कि हम उस केस में 8400 तक जा सकते हैं और 8400 होगा नहीं होगा हम बाद में बात करेंगे। उसके लिए कंडीशन क्या होगा कि अगर ये टारगेट अचीव किया है तो उसके लिए 12,750 12,760 के लेवल को छू करके 11,900 और 12,000 के लेवल को तोड़ेगा बाजार। 38% का रिट्रेसमेंट होने के बाद नीचे की तरफ ट्रेड होने के बाद ट्रेंड बिल्कुल खराब हो जाएगा। मैं इसकी चार्ट का जो पैटर्न है ये आप ऐसे मानिए, सपोज ये बॉटम बनाता है, इस मूव का ये बॉटम बना है और ये ऐसे जा करके उसके बाद थोड़ा सा ऐसे भी आएगा 23%, उसके बाद इस हाई को भी क्रॉस करेगा। एक चीज़ याद रखिएगा, इस हाई को भी क्रॉस करेगा दोबारा से, ऐसा नहीं कि 13,200 पर लेके गया तो 13,200 जाएगा, एक बार हाई को ब्रेक करेगा। ये लो जो है ये ऊपर से लो बन सकता है 12,000 के लो अप्रोक्सीमेट। ये हाई बनने के बाद नवंबर मिड तक ये हाई लगने के बाद एक लो लगेगा, लो के बाद फिर से एक हाई लगेगा और उस हाई के बाद ये चार्ट आप याद रखिएगा, मैं जब भी एक साइकिल कंप्लीट होता है या होने वाला होता है तो मैं नेक्स्ट साइकिल का चेक चार्ट फॉर्मेशन बना के देता हूँ। कंपलसरी नहीं है कि 8400 आने तक हम बहुत ट्रेड कर लेंगे, तो उस ट्रेड को फॉलो करने की जरूरत है। उस केस में ये एक इम्पोर्टेंट लेवल होगा 11,560 और 11,560 के आसपास आने के बाद हम वहाँ पे फाइनल इस रिट्रेसमेंट के टारगेट के लिए ट्रेड करेंगे। उसके लिए 9600 जो गोल्डन रेशियो 1.61 रेशियो है उसको अचीव पहला फर्स्ट टारगेट वो होगा। उसके लिए 11,560 मीन्स कि 800, 12,800, 900 के लेवल से हम गिरेंगे 11,560, 500 के लेवल को तोड़ दिए वीकली बेसिस पे, तो उस केस में हम अच्छा खासा 9600 तक आएंगे। और उसके बाद 2.2 का जो टारगेट है ये भी हम टच करेंगे। और ये वाला टारगेट जो है, ये वाला टारगेट है, ये हम फरवरी में टच करेंगे और उसके बाद दोबारा से मार्केट ऊपर जाएगा। कंपलसरी नहीं है, इस पैटर्न को बस याद रखिए। उसके बाद हम कंपलसरी नहीं है कि ये वाला पैटर्न बनना शुरू होगा। हो सकता है बाजार है, जैसे हमने मार्च में प्रोजेक्ट किया था कि मार्च तक बॉटम बनेगा, तो हमने ये प्रोजेक्ट नहीं किया था कि 7,000 आ जाएगा। अब उस केस में यहाँ तक आएगा और ये एक रैली आएगी और इस रैली के बाद एक ये टाइम पीरियड मैं शेयर करूंगा जब ये कंप्लीट हो जाएगा। फरवरी तक हम यहाँ आ जाएंगे, 11,500 के आसपास आ जाएंगे और वन वे भी फॉल कर सकते हैं। अब इसके चांसेस कितना है नहीं है वो बाद की बात है। हम यहाँ आएंगे और उसके बाद ये सोचेंगे कि यहाँ आएगा कि नहीं आएगा। लेकिन जो लोग बड़ी मंदी की बात प्लानिंग में कर रहे हैं उनको पहले ये रैली खेलने के बाद ही कोशिश करना चाहिए। 8450 के टारगेट भी आ सकता है। और ये video only for educational learning purpose से है, ना कि ट्रेडिंग पर्पस से। और ये मैंने रेशियो के बेसिस पे स्टडी किया है। बाकी टारगेट जो होगा, अभी हम अप साइकिल में चल रहे हैं, इसके बेसिस पे हम डाउन साइड अभी प्ले नहीं करेंगे। ये जैसे जैसे प्रूफ होगा और इन बिटवीन यहाँ पे ये कंसोलिडेशन में जितने भी मंदिरियाँ हैं वो कट जाएंगे, उसके बाद ये करेक्शन होगा। और इसके लिए अभी बहुत ज़्यादा टाइम है ऐसा मेरे को लगता है, इसलिए अभी तेजी ही ढूंढना है, बंदी नहीं ढूंढना है। जिस तरीके से, हाँ जैसे हमने बोला मिड नवंबर तक का साइकिल अप साइकिल है, नवंबर एंड तक एक बॉटम बनने का साइकिल है। इस बॉटम में 11,560 और 12,000, अगर ऊपर नहीं जाता है तो 11,560, अगर ये थोड़ा सा नीचे, अब ये टॉप कितना लगता है वो देखना है, क्योंकि हमने एक कैलकुलेशन किया है, कैलकुलेशन से 3% वैरी कर सकता है और 3% का मतलब ये होता है 12,756 का टारगेट हमने दिया था, उस टारगेट से 3% जोड़ते हैं तो लगभग 360 पॉइंट माइनस कर देंगे तो 360 पॉइंट प्लस और माइनस दोनों कर सकते हैं, तो 13,000 का भी इंडेक्स दिख सकता है और नीचे 12,200 का भी इंडेक्स दिख सकता है। ऐसा चांसेज क्या है वो बाद की बात है, डे बाय डे एनालिसिस में कवर करेंगे। लेकिन एक लंबे चार्ट फॉर्मेशन में 2.2 रेशियो का क्या इंपॉर्टेंट है वो हम बताने की कोशिश कर रहे हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और लॉन्ग टर्म में पैसा बनाना है तो शॉर्ट टर्म का व्यू जरूरी है, ना कि लॉन्ग टर्म का। मीन्स मार्केट से पैसा कमाना है तो ये इतने बड़े चार्ट पैटर्न का कोई फायदा नहीं होने वाला है। इसके बेसिस पे आप कोई भी डिसीजन नहीं ले सकते हैं। ये नॉलेज पर्पस से है जिससे कि ट्रेंड आइडेंटिफाई हो सके। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। Okay bye.